हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का adda247 के class 9th and 10th channel पे, जिसे जाना जाता है अड्डा कामयाबी का। आज हम पढ़ने वाले हैं Euclid Division Algorithm यानी कि यूक्लिड विभाजन प्रमेय के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि आखिर यूक्लिड विभाजन प्रमेय कहती क्या है। तो अगर हम इसके स्टेटमेंट की बात करें तो इसका स्टेटमेंट क्या कहता है कि कोई भी दो धनात्मक पूर्णांक अगर हमें दिए जाएं, जैसे ए और बी, कोई भी दो धनात्मक पूर्णांक अगर हम मान लें, तो यहां पे यदि ए का मान बी से बड़ा है और अगर बड़ी वाली संख्या के अंदर बी का छोटी वाली संख्या का भाग लगाया जाए तो हमारे पास कुछ ना कुछ भागफल आएगा और कुछ ना कुछ उसके पास शेषफल बचेगा। जैसे इसको हम समझें कि हमारे पास अगर कोई भी दो धनात्मक पूर्णांक हैं, जैसे एक है ए और दूसरा है बी, यहां पे अगर मैं कहता हूं कि ए का मान क्या है, दो धनात्मक संख्याएं आपने ली है तो कोई एक बड़ी होगी और एक छोटी होगी, तो जो ए बड़ी है किससे, बी से। अब बड़ी वाली संख्या के अंदर मैं भाग लगाऊं किसका, छोटी वाली संख्या का। अगर छोटी वाली संख्या का इसमें हम भाग लगाएं तो कुछ ना कुछ हमारे पास भागफल आएगा जिसे मैं क्यू से प्रदर्शित कर देता हूं, और कुछ ना कुछ मेरे पास बचेगा शेषफल जिसे मैं प्रदर्शित कर देता हूं आर से। तो ये जो दोनों धनात्मक संख्याएं थी इनके बीच में हम संबंध क्या बता सकते हैं कि ए बराबर क्या होगा, बी क्यू प्लस आर के रूप में इसे हम प्रदर्शित कर सकते हैं, जहां आर क्या है, ये आपका जो शेषफल है ये क्या होता है, हमेशा शून्य से तो बड़ा या उसके बराबर होता है, या फिर बी, और बी से क्या होता है, छोटा होता है। हमेशा शेषफल हमेशा शून्य से बड़ा या उसके बराबर हो सकता है, परंतु जो बी यानी कि भाजक जिससे आप भाग दे रहे हो उससे हमेशा क्या होता है, छोटा होता है। ये आपकी कहती है यूक्लिड विभाजन प्रमेय। अब इसी प्रमेय का प्रयोग करके हम इसके कुछ अनुप्रयोग देखते हैं कि इसी प्रमेय का प्रयोग करके हम क्या कर सकते हैं, किन्हीं भी दो धनात्मक संख्याओं का hcf ज्ञात कर सकते हैं। तो यूक्लिड विभाजन प्रमेय दो धनात्मक संख्याओं का hcf परिकलित करने की एक बहुत ही अच्छी तकनीक है। ठीक है बच्चों, अब अगर आपको यह नहीं पता है कि hcf क्या होता है तो मैं आपको बता दूं कि कोई भी दो धनात्मक संख्याएं अगर आपके पास है ए और बी, जैसे ये दो धनात्मक संख्याएं, तो इनका hcf वह सबसे बड़ा पूर्णांक होता है, वो सबसे बड़ा पूर्णांक है जो इन दोनों को पूर्णतया क्या करता है, विभाजित कर जाए। कि दो धनात्मक संख्याओं को जो संख्या सबसे बड़ी संख्या ऐसी कौन सी है वो इन दोनों को विभाजित कर जाए, वो क्या कहलाती है, इनका hcf कहलाती है। तो अब आपने ये तो जान लिया कि hcf हम ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन ज्ञात करते कैसे हैं, चलिए ये सीखते हैं। तो इसे हम समझेंगे एक उदाहरण के जरिए। जैसे मान लीजिए यहां पे आपको एक प्रश्न दिया हुआ है कि इसे हम प्रश्न के जरिए समझ रहे हैं कि 867 और 255 दो धनात्मक संख्याएं आपको दी हुई है, आपको बोला गया इसका hcf आप ज्ञात कीजिए, किसके जरिए, यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम के जरिए। तो हम क्या करते हैं कि सर हमने अभी आपने ये बताया कि अगर हमारे पास दो धनात्मक संख्याएं हैं तो बड़ी वाली संख्या जो 867 है इसके अंदर मैं भाग देता हूं किसका, छोटी वाली संख्या 255 का। अब अगर इसमें आप भाग दोगे तो भागफल कितना आएगा कि सर इसमें सबसे पहले तीन से भाग देते हैं, तीन से हम गुणा करके देखते हैं 255 को, तो पांच तिरी पंद्रह का पांच हाथ में एक, पंद्रह और एक सोलह का छह हाथ में एक, तीन दूनी छह और एक, ये हो गया सात। अगर इसे आप घटाओगे तो सात में से पांच गए तो बचा दो, छह में से छह गया शून्य और आठ में से सात गया एक। तो इस तरह से आपने देखा कि सर यूक्लिड विभाजन प्रमेय के जरिए हम अब इन दोनों धनात्मक संख्याओं के बीच संबंध क्या लिख सकते हैं, तो स्टेप नंबर वन में आप सबसे पहले लिखोगे कि सर 867 जो है ना ये बराबर हो सकता है 255 को अगर आप गुणा करो तीन से और उसमें जोड़ दो क्या 102। स्टेप नंबर वन। अब आप क्या करोगे अगले स्टेप में, अब आप क्या करोगे बच्चों कि यहां पे अब 102 के अंदर आप भाग लगाओगे किसका, 102 का भाग लगाओगे किसके अंदर, 255 के अंदर। कि यहां पे क्या हुआ कि जो आपका शेषफल, पहले स्टेप में जो आपका शेषफल था वो अब बन गया है भाजक, और जो पहले भाजक था वो अब क्या बन गया है भाज्य। इसके अंदर भाग दिया तो ये जाएगा कितनी बार, दो बार में। तो दो बार में अगर भाग दिया, अगर आप दो से इसको गुणा करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास 204। 204 को अगर 255 में से घटाओगे तो बचेगा आपके पास कितना, इक्यावन। आप कहोगे कि सर ऐसे भाग हमें कब तक देना है, तो मैं अभी आपको बताऊंगा बच्चों, ये ऐसे भाग हमें तब तक देना है जब तक आपके पास शेषफल शून्य प्राप्त नहीं हो जाता। तो यहां पे तो शेषफल आपको शून्य नहीं मिला, शेषफल क्या मिला, इक्यावन। तो आप स्टेप नंबर टू में क्या लिख दोगे कि सर मैं 255 को इस तरह से लिख सकता हूं, 255 बराबर क्या 102 गुणा दो प्लस इक्यावन लिखा जा सकता है। अब इक्यावन क्या बन जाएगा, इक्यावन बन जाएगा आपके लिए भाजक। 102 जो पहले भाजक था वो क्या बन जाएगा, अब आपके लिए भाज्य। इसमें भाग दोगे तो ये जाएगा फिर से दो बार में, दो बार में भाग दोगे तो ये 102 पूरा पूरा कट गया और आपने देखा शेषफल आ गया शून्य, शेषफल शून्य आ गया। तो तीसरे नंबर के स्टेप में आप लिख सकते हो कि सर 102 बराबर मैं कह सकता हूं किसके, 51 गुणा दो प्लस शेषफल शून्य। अब जब आपके पास शेषफल शून्य आया तो उस स्थिति में जो आपका भाजक था, भाजक कौन था, 51, ये जो आपका भाजक था 51, यही आपका क्या कहलाता है, hcf कहलाता है। यही हो जाता है इन दो धनात्मक संख्याएं जो हमारे पास गिवन थी 867 और 255, इन दोनों का hcf आपको ज्ञात करना था। तो ये जो लास्ट स्टेप में जब आपका शेषफल शून्य बचा, उस स्थिति में जो आपका भाजक था वही आपका क्या बन जाता है, hcf बन जाता है। ये इसका उत्तर हो जाता है। इस तरह से हम क्या करते हैं कि किन्हीं भी दो दिए हुई धनात्मक संख्याओं का hcf ज्ञात कर सकते हैं यूक्लिड विभाजन प्रमेय का प्रयोग करते हुए। उम्मीद है आपको प्रश्नों के जरिए अच्छे से समझ में आ गया होगा। बच्चों आपके लिए Telegram Channel, फेसबुक पेज और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, आप इनके थ्रू हमसे जुड़ सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चैनल पे अगर आप नए हैं तो जल्दी से बच्चों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा। Thank you.